हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Aarti Industries Ltd से, से रिलेटेड। आपने यहाँ पर देखा है आज के दिन लगभग ये 510 पे क्लोज हुआ है। एक 10% की रैली, लगभग 11% की रैली यहाँ पर होती हुई नजर आई है। तो क्या ये रैली सस्टेनेबल है? क्या आपको अभी बाई करना चाहिए? क्या आपको यहाँ पर सेल करना चाहिए? एग्जैक्टली क्या करना चाहिए वो मैं एक आइडिया देता हुआ नजर आऊंगा, क्योंकि आपको काफी लोगों ने काफी बार बात की होगी, एज वेल एज इस रैली को देख के काफी लोगों ने यहाँ पर एंट्री भी करी होगी। तो एक व्यू मैं अपना भी देना चाहूंगा। I could be wrong, I could be right, ठीक है ना, वो एक अलग बात है, वो उसे हम आ, छोड़ते हैं। STOCK MARKET एक प्रोबेबिलिटी का गेम है, किसकी प्रोबेबिलिटी कब यहाँ पर सही होती है उस पर यहाँ पर ज्यादा फर्क पड़ता है, ठीक है। और आगे बढ़ेंगे, जानेंगे इससे रिलेटेड चार्ट से रिलेटेड क्या कह रहा है चार्ट। बट इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor, इसे SUBSCRIBE कर लीजिए इस चैनल को, ठीक है। यहाँ पर आपको बेहतरीन से बेहतरीन वीडियोस, बेहतरीन बेहतरीन स्टॉक्स और वो भी स्मॉल कैप, जहाँ पर पैसे बनते हुए नजर आएंगे। ऐसे शेयर आपके सामने यहाँ पर शेयर किए जाते हैं, ऐसे शेयर से रिलेटेड यहाँ पर बात की जाती है, ठीक है। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन हम देते नहीं है, ये एजुकेशनल पर्पज से यहाँ पर वीडियो बनाई जा रही है, इस चीज को याद रखिएगा। और जितना हो सके सीखने की कोशिश करें वीडियो से, जितना सीखेंगे उतना अच्छा रहेगा। सीखने का तरीका सबसे पहले तो आपके सामने वीडियोज है, दूसरा यहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबर यहाँ पर आप सेव कर लीजिए हमारे नाम से। Basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, कौन सा शेयर लेना है, कौन सा शेयर बेचना है, ये जो कोर्स है, ठीक है ना, ये कोर्स आपको ये सब चीजें सिखा देगा। बीस हजार रुपए का कोर्स है, एक बार इस कोर्स को किया, दुनिया की किसी मार्केट में जाके काम करिएगा, पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market है, ऑनलाइन नोट्स है और बहुत सारी चीजें यहाँ पर, risk reward ratio, risk management, किस तरीके से यहाँ पर खरीदना है, किस तरीके से बेचना है, और कोई फ्यूचर ऑप्शन करने की जरूरत नहीं, कोई ट्रेडिंग करने की जरूरत नहीं है। सिंपल यहाँ पर इस इसे फॉलो करके अच्छा पैसा बना सकते हो। तो ये एक कोर्स है, तो इन नंबरों पे आप क्या करिए, नोट कर लीजिए, बीस हजार का कोर्स है। और अगर किसी को अलग से केवल रिसर्च ANALYSIS सीखनी है तो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज, किसी को अलग से टेक्निकल ANALYSIS सीखना है, ठीक है, तो यहाँ पर आप आ, को मैं यहाँ पर अगेन फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज में ये एक एक चीज सिखा सकता हूँ, और दोनों चीजें सीखनी है तो बीस हजार रुपये है ही। और बाकी एक जनवरी दो हजार चौबीस से कोर्स की फीस यहाँ पर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हो जाएगी, उस टाइम और प्राइस को डिसाइड करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर अगर किसी को साथ में काम करना है, पोर्टफोलियो बड़ा है, तो इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकता है, हमारी एक्सपर्टीज का फायदा उठा सकते हो। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आरती इंडस्ट्री में आज दस परसेंट की उछाल आई, जो शेयर यहाँ पर इतने टाइम से सो रहा था, जो लगातार यहाँ पर गिरावट दिखा रहा था, इसने एक हजार रुपए के आसपास का हाई बनाया, चीजें नीचे आई। तो ऐसा क्या हुआ कि ये शेयर एक साथ ही भागता हुआ नजर आया दस परसेंट? तो उसके पीछे का रीजन है इसके रिजल्ट। आज कल की डेट में यहाँ पर शनिवार को या फ्राइडे को इसके रिजल्ट आए थे, ठीक है, उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे, जानेंगे कि ऐसा क्या हुआ रिजल्ट में कि शेयर भागता हुआ नजर आया। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बट सबसे पहले कंपनी के बारे में जान लेते हैं।
तो कंपनी के बारे में जानोगे तो आपको पता चलेगा आरती इंडस्ट्री एक ऐसी कंपनी है, ठीक है, जो स्पेशलिटी केमिकल्स एंड फार्मास्यूटिकल्स में यहाँ पर काम करती है। एज वेल एज यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर कंपनी का जो स्पेशलाइजेशन है, ठीक है ना, की चेन इंक्लूडिंग नाइट्रोक्लोरोबेंजीन, ओके, यहाँ पर डी क्लोरोबेंजीन, तो अलग अलग तरीके के जो ये बेंजीन्स और केमिकल्स फॉर्मूलाज होते हैं उसमें एक कंपनी काम करती है। 21 प्लस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है, 100 प्लस इनके प्रोडक्ट्स है, 700 प्लस डोमेस्टिक कस्टमर है और 400 प्लस एक्सपोर्ट कस्टमर्स है इन 60 प्लस कंट्रीज में। यूएसए और यूरोप और जापान और अलग अलग कंट्रीज में इनका काम है। अच्छा खासा काम करती हुई नजर आती है, जाके आप देख सकते हो। जो इनके प्रोडक्ट्स यूज करती है वो इंडस्ट्री क्या है, तो वो देख दिए additives, agrochemicals, intermediates, dyeing, pigments, paints and print inks, pharma intermediates, fuel additive, rubber chemicals, resins. तो मोस्टली सारी इंडस्ट्री को ही ये अपने प्रोडक्ट सप्लाई करते हैं, ठीक है। क्लाइंट की बात करें तो यहाँ देख लीजिए ये सारे के सारे क्लाइंट हैं इनके। पिगमेंट पेंट्स में देखना चाहते हो तो बड़ी बड़ी कंपनीज है, एज वेल एज एग्रोकेमिकल्स में देखना चाहते हो तो वो भी यहाँ पर है। तो ओवरऑल आप देखोगे तो क्या है, ओवरऑल सब कुछ यहाँ पर सही नजर आता है, अच्छा नजर आता है। अब बात करते हैं कंपनी की, तो कंपनी में से बहुत सारी चीजें डीमर्जर होती है। आरती फार्मा यहाँ पर डीमर्ज हुआ, इससे पहले आरती सर्फेक्टेंट यहाँ पर डीमर्ज हुआ। तो कंपनी काफी बड़ी थी, धीरे धीरे बिजनेस को अलग किया गया। अब बिजनेस को अलग किया गया तो अब उसका फायदा कहीं ना कहीं मिल सकता है। एक बार इनकी वेबसाइट पर जाके आप इनके प्रोडक्ट से रिलेटेड यहाँ पर देख सकते हैं, जान सकते हैं कंपनी यहाँ पर क्या कर रही है, कहाँ पर है, किस तरीके से इनके काम है, वो सब चीज आप यहाँ पर मिल जाएगा। तो आगे बढ़ते सबसे पहले आप देखोगे तो इस कंपनी पहले तो यहाँ पर मिड कैप हुआ करती थी, अब ये स्मॉल कैप ही है, ठीक है। अठारह हजार चार सौ तिरानवे करोड़ रुपए का मार्केट कैप है, 41 का पीई है, इंडस्ट्री का पीई 29 का है। अब आप कहेंगे महंगा है, तो मैं स्टिल आपसे कहूंगा कि जो अच्छी कंपनीज होती है ना वो हमेशा महंगी मिलेगी। और अच्छी कंपनी का मतलब क्या है, अच्छी कंपनी का मतलब ये है कि बीच में गिरावट तो देखो होती रहती है, but this is the stock जो कि यहाँ पर कुछ रुपए से, ठीक है ना, एक हजार रुपए तक जाता हुआ नजर आया। तो इसने मल्टी बैगर रिटर्न दिया आपको, ठीक है ना। किस तरीके के रिटर्न दिए, मल्टी बैगर रिटर्न। आप यहाँ पर जाओगे, ठीक है ना, यहाँ पर आप देखोगे बोनस दे रही है, स्प्लिट दे रही है, क्या क्या नहीं दिया इस पर्टिकुलर शेयर ने, ठीक है। सोलह हजार परसेंट के तो इसमें ही दे दिए, फिर इसके बाद स्प्लिट दिया है, बोनस दिया है, ठीक है, डीमर्जर हुआ है, वो एक अलग चीज है, बाई बैक किया है बारह सौ रुपए के भाव पे और आठ सौ रुपए के भाव पे, ठीक है। बहुत पहले यहाँ पर शेयर बाई बैक किए गए थे। स्प्लिट की बात करें, स्प्लिट यहाँ पर मिला है। बोनस की बात करें, तीन बार बोनस मिल चुका है। मर्जर की बात करें तो देखिए आरती फार्मा को यहाँ पर आ, सबसे पहले यहाँ पर डीमर्जर हुआ, ठीक, फिर डीमर्जर यहाँ पर इस पर्टिकुलर नेसेंट कंपनी का यहाँ पर 2019 को हुआ, ठीक है। फिर आप देखोगे आरती सर्फेक्टेंट यहाँ पर से डीमर्जर होती हुई नजर आई, ओके। तो अलग अलग कंपनी इसमें से निकलती हुई नजर आई है। फिर भी ये कंपनी आप देखोगे तो यहाँ पर कितने परसेंट के, लगभग सोलह हजार परसेंट के रिटर्न। तो ये मल्टी बैगर रिटर्न देने वाली कंपनी है, छोटी मोटी कंपनी समझ के इसे इग्नोर करने की जरूरत नहीं है। और लॉन्ग टर्म के विजन से ये वीडियो भी देखने की जरूरत नहीं है, ये शेयर में सीधे इन्वेस्ट कर दो, ठीक है। लॉन्ग टर्म के विजन से अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके तो आपको समझ में आएगा ये शेयर हीरा है, ठीक है। मैं इसकी बेकार की बातें नहीं करूंगा, एक शॉर्ट में बताऊंगा कि हीरा है ये शेयर। और आरओसी की बात करें दस और ग्यारह का आरओसी है, 64 का यहाँ पर डेट है परसेंट का, और यहाँ पर प्लेसिंग भी है थोड़ी सी, और 745 का 52 वीक हाई है। ऑल टाइम हाई की बात करें तो वो लगभग 1000 प्लस का है। और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न दिखा चुका हूँ, हीरा स्टॉक है, इसमें कोई डाउट वाली बात है ही नहीं, ठीक है। बट कंपनी के फंडामेंटल बीच में खराब होते हुए दिखाई दिए थे। कंपनी जो अच्छा खासा प्रदर्शन कर रही थी वो यहाँ पर वीक प्रदर्शन करने लग गई, जिसकी वजह से आप देखोगे कि कंपनी के जो रिजल्ट है उस पर इम्पैक्ट पड़ता हुआ दिखाई दिया और इम्पैक्ट की वजह से यहाँ पर चीजें गिरती हुई नजर आई। बीच में यहाँ पर आरती सर्फेक्टेंट भी निकला, फिर बीच में यहाँ पर आरती फार्मा भी निकलता हुआ नजर आया, तो अलग-अलग कंपनी निकली तो उसका एक इम्पैक्ट और इस पर्टिकुलर शेयर पे यहाँ पर पड़ता हुआ नजर आया। ओवरऑल अगर इसके रिजल्ट की अगर हम बात करें तो कंपनी के रिजल्ट कैसे है वो भी आप यहाँ पर देखना चाहते हो तो यहाँ पर देख सकते हो। कंपनी ओवरऑल आप देखोगे तो अच्छा खासा यहाँ पर प्रदर्शन करती हुई नजर आ रही है, ठीक है ना। कंपनी यहाँ पर ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर सब चीज अच्छी नजर आती है, ठीक है। थोड़ा सा आप देखना चाहोगे तो इसे थोड़ा सा ओपन अप करके देखना तो आपको यहाँ पर चीजें और समझ में आएगी। तो अगर हम यहाँ पर बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर आप देखिए, हाँ, इस बार के रिजल्ट, तो सेल्स तो यहाँ पर एवरेज आई है, ठीक है, कुछ खास यहाँ पर सेल्स नहीं है, ईयरली बेसिस पे गिरती हुई नजर आई है। क्वार्टरली बेस पे थोड़े से नंबर सुधरते हुए नजर आए हैं। कंपनी का नेट प्रॉफिट भी देखिए, ऑपरेटिंग प्रॉफिट वो भी कम यहाँ पर नजर आता हुआ दिखाई देता है, बट क्वार्टरली बेसिस पे चीजें सुधर रही है, इस चीज को याद रखना। मार्जिन साइड पे चीजें अच्छी है, ठीक है, ईयरली बेसिस पे भी और क्वार्टरली बेस पे भी। और नेट प्रॉफिट देखोगे तो नेट प्रॉफिट थोड़ा सा कंपनी का ईयरली बेस पे कमाया, बट क्वार्टरली बेस पे सुधरता हुआ नजर आया। तो अब क्या शेयर भागेगा कब, और उस सब चीज की मैं थोड़ा सा बातें करूंगा और थोड़ी सी अपने भविष्यवाणी जैसे मैं करता हूँ बार बार कि इस लेवल पे भाग सकता है, यहाँ पर भाग सकता है, वो भी करते हुए नजर आएंगे। सेल्स की बात करें, ईयरली परफॉर्मेंस बेटर है, वो मैं आपको हमेशा बता चुका हूँ। कंपनी अच्छा खासा प्रदर्शन कर रही है, वो भी बता चुका हूँ, ठीक है। बट एक आध साल कंपनी के लिए अच्छा नहीं रहा, वो भी यहाँ पर दिख रहा है नंबर्स में। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स अभी भी हाईएस्ट एवर है, बोरोइंग भी साथ साथ बढ़ती हुई नजर आई है, ये एक कंसर्न है जिसकी वजह से आप देखोगे तो कंपनी अच्छा खासा इंटरेस्ट पे करती है। और आप देखोगे कंपनी ने थाउजेंड करोड़ रुपीस के आसपास वर्किंग प्रोग्रेस में लगा रखे है। इसका मतलब क्या है, जब ये काम होगा ना तो ये काम होगा तो ये यहाँ पर इम्पैक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा, उस चीज के बारे में आपको देखना है। और इसका धीरे धीरे काम होता रहेगा, धीरे धीरे यहाँ पर पैसा बनता रहेगा, वो चीजें देखनी है। कैश की बात करें, कंपनी का कैश बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। एज वेल एज आप देखोगे कंपनी के प्रमोटर्स, तो प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है कम होती हुई नजर आ रही है। एफ की होल्डिंग है वो कम होती हुई नजर आ रही है। डी की होल्डिंग है वो यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आ रही है, एज वेल एज पब्लिक की होल्डिंग एज एज इट इज है। तो ओवरऑल क्या दिखाई देता है, ओवरऑल दिखाई देता है कि जो यहाँ पर शेयर बेचे गए हैं वो शेयर यहाँ पर डी अच्छी कंपनीज ने यहाँ पर खरीदे हैं, ठीक है, अच्छे यहाँ पर लोगों ने यहाँ पर खरीदे हैं, तो इस चीज को याद रखना। और पब्लिक के पास एज इट इज ही यहाँ पर शेयर है, कोई ना चेंजेस हुए ना कुछ हुए। सबसे पहली बात लॉन्ग टर्म की बात करूं तो लॉन्ग टर्म के पर्पज से ये शेयर एकदम बेहतरीन शेयर है, this is the right time to invest कि आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हो, किसी से पूछने की जरूरत नहीं है, कुछ नहीं है, ठीक है। बट जैसे कि हम बात करते हैं, राइट टाइम रॉन्ग टाइम बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अभी आप बाइंग करने के बारे में सोचोगे, चार्ट से रिलेटेड बातें करते हैं, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor को यहाँ पर SUBSCRIBE करें, बेल आइकन को हिट करें और नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, चीज़ों को सीखना है, सीखने का तरीका ये है, दूसरा तरीका यहाँ पर इन नंबरों को नोट करके सीख सकते हो और साथ में अगर आपको हमारी एक्सपर्टीज का फायदा उठाना है तो काम कर सकते हो। चीज़ें हम यहाँ पर फोन पर डिस्कस कर लेंगे। यहाँ पर हम बात करें तो देखिए लगातार गिरावट हुई है और लगभग लगभग शेयर 50% के आसपास गिरता हुआ नजर आया। आज के दिन एक तेजी होती हुई नजर आई, ठीक है, और थोड़ा सा शेयर को न्यूज वगैरह में भी यहाँ पर चलाते हुए नजर आए, तो इस वजह से शेयर में तेजी हुई। जैसे कि मैं बात कर रहा हूँ लॉन्ग टर्म की, तो लॉन्ग टर्म के विजन से this is the perfect time जहाँ पर आप लेके बैठ सकते हो और यहाँ पर इस शेयर का फायदा उठा सकते हो। बट ये लॉन्ग टर्म कितना लॉन्ग टर्म रहेगा वो नोबडी नोज। क्यों? क्योंकि शेयर आप देखोगे ये स्टेज थ्री थी और ये स्टेज फोर, और अभी ये प्योर कंसोलिडेशन स्टेज वन में चलता हुआ नजर आ रहा है। तो अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं यहाँ पर इस शेयर को बिल्कुल भी बाई नहीं करता, ठीक है। अभी ये स्टेज वन की कंसोलिडेशन है, ये कुछ महीनों से कुछ सालों की होती है और जब ये कुछ महीनों से कुछ सालों की होती है तो यहाँ पर इम्पैक्ट पड़ता हुआ नजर आता है, जहाँ पर आप दूसरे स्टॉक्स में पैसा डाल के पैसा अर्न कर सकते हो स्टेज टू के, बट यहाँ पर आप देखोगे स्टेज वन में पैसा लगा के ये आपका कंसोलिडेशन कितना लंबा चलेगा नोबडी नोज। तो इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर डरते हैं हम लोग पैसा लगाने से, जिन्होंने सीखा है वो यहाँ पर आ, उस चीज को समझते हैं। आपको भी सीखना है क्या है स्टेज वन टू थ्री फोर, ये कोर्स रिसर्च में आता है, तो आप यहाँ पर हमसे सीख सकते हैं। दूसरी बात हम यहाँ पर करें तो कब बाइंग करनी है, ठीक है, मेरे अकॉर्डिंग कब बाइंग होगी, ओके लॉन्ग टर्म के विजन से बता दिया, this is the perfect time, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हो। शेयर की बात करूं कब भागना शुरू करेगा, तो शेयर लगभग लगभग नेक्स्ट ईयर जून के आसपास ये भागना शुरू करेगा। ओके, मार्च से जून के बीच में यहाँ पर शेयर में एक पिकअप आता हुआ नजर आ सकता है थोड़ा बहुत, ठीक है, और मार्केट भी थोड़ा सा यहाँ से अच्छी हो सकती है। दूसरी बात की बात करें तो आपको कहाँ लेना है, ठीक है, तो बॉटम पे तो देखिए कोई नहीं खरीद पाता और ना ही टॉप पे कोई बेच पाता है। जो कहता है मैं टॉप पे खरीदता हूँ, मैं बॉटम पे खरीदता हूँ, टॉप पे बेचता हूँ, वो आपको फूल बना रहा है। यहाँ पर हम बात करें जल्दबाजी नहीं करनी है। यहाँ पर जब ये शेयर पाँच सौ पैंसठ के ऊपर ठहर जाए, पाँच सौ पैंसठ के ऊपर रुक जाए, पाँच सौ पैंसठ के ऊपर काम करने लग जाए, उस टाइम यहाँ पर बाई करिएगा। एक छोटा सा स्टॉप लॉस पाँच सौ साठ रुपए के आसपास का लगाइएगा, पाँच सात रुपए का, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे फिर एक एक करके यहाँ पर टारगेट अचीव होते हुए नजर आएंगे। ओके, पाँच सौ साठ से यहाँ पर ग्यारह सौ, एक हजार का लेवल देखना तो आपको पता चलेगा वो चीजें यहाँ वहां तक पहुंचती हुई नजर आ रही है। तो पैसा फिर इस तरीके से बनेगा जैसे यहाँ पर भागता हुआ नजर आया था। ओके, तो अभी यहाँ पर खरीदने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है। यहाँ पर कंसोलिडेशन कितनी लंबी होगी नोबडी नोज, जैसे कि मैं बार बार यहाँ पर कह रहा हूँ, जैसे कि <coughs> आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर देखोगे तो 2000, ये देखिए ये क्या है, ये पूरा कंसोलिडेशन फेज है। तो यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है एक लंबा कंसोलिडेशन कि ये शेयर 1999 से लेके, ठीक है, कुछ खास परफॉर्म नहीं किया 2013 तक। तो मतलब कितने, यहाँ पर आप देखोगे तो लगभग 14 इयर्स इसने परफॉर्म नहीं किया। तो 14 इयर्स परफॉर्म नहीं किया, बट एक साथ ही आप देखोगे तो कुछ सालों के अंदर अंदर किसी ने यहाँ पर लिया होता, जो अभी स्टेज 2 चालू हुई, ठीक है, यहाँ पर किसी ने लिया होता 30-35 पे, तो यहाँ पर 1000 रुपए तक का वो यहाँ पर मूव देखता है, और वो भी कितने लगातार। तो वही चीजें मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ये स्टेज 1 है, यहाँ पर बाइंग नहीं करते। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक COMMENT SHARE करना, चैनल को SBSCRIBE करना, बेल आइकन को हिट करना। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर <coughs> और खुद की समझ से यहाँ पर चीजों को खरीदेंगे तो पैसा बनेगा, अदरवाइज आप कहाँ अटकोगे कहाँ नहीं अटकोगे फिर वो तो आप जानते हो और भगवान जानता है, ठीक है। तो यहाँ पर SBSCRIBE करें, बेल आइकन को हिट करें, इन नंबरों को नोट करें ताकि चीजें सीखी जाए। पहले सीखोगे फिर उसके बाद समझ में आएगा, इंप्लीमेंट करोगे, छः, छः महीने से एक साल का टाइम दोगे कोर्स पे, यहाँ पर मार्केट का ANALYSIS करोगे, स्टॉक्स का ANALYSIS करोगे, किस तरीके से स्टॉक्स भाग रहे हैं, क्यों भाग रहे हैं, किस लिए भाग रहे हैं, क्या ऐसा होता हुआ नजर आया कि शेयर सौ सौ दो सौ दो सौ परसेंट एक साथ भागते हुए नजर आते हैं, क्या ऐसा होता हुआ नजर आता है कि शेयर यहाँ पर पचास पचास साठ साठ परसेंट गिरते हुए नजर आते हैं। इनके आंसर तो ढूंढो, एक बार आंसर ढूंढना शुरू करोगे पैसा अपने आप बन जाएगा, और आंसर देने के लिए हम यहाँ पर बैठे हुए हैं। ये कोर्स में आंसर दिया जाता है। So thank you so much, God bless.